कंगी घुमा के उल्टा चोपी टिका के गोगल लगा के अपना कॉलर चड़ा के सच-धच के घर से डगा-डग निकले का स्टाइल में रहने का है वह सब एनदर फैमिली आज की इस वीडियो में हम लोग ऐसे थ्री मिस्टिक्स के बारे में बात करेंगे अगर आपकी डार्क स्केन आप रेगुलर बेसेश पर यह मिस्टिक्स करते हो तो वह थ्री मिस्टिक्स क्या है वीडियो शुरू सब्सक्राइब देखते रही है और आपकी डार्क स्केन उपर से आप हेर कलर करवा देते हो तो उसमें आपकी और जो हाइलाइट होगा आपके स्किन का कलर ठीक है ऐसे में आपको विलकुल अवोइट करना है आप ऐसे में ही नेच्ट्रल में ही आप बिलकुल 100% दिखते हो बट आप क्यों पता नहीं कैसे जो भी डाक स्किन गाया वह बिलकुल आवोइट कीजिए आपको बालों में कलर करना भीकार है आपके लिए अप जो फेर गाया ना उन पे जैसा चाहे कलर अच्छा लगता है बट आप अब सेकंड मिश्टिक के बारे में बात करते हैं तो सेकंड मिश्टिक है ड्रेस सेंस आप अपना ड्रेस सेंस आउन पॉइंट रखिए आपकी ड्रेस सेंस से ही आपकी परस्नालिटी शो होती है दूसरे बंदे या बंदी को अगर आप कुछी भी ड्रेस मतलब कुछी भी वियर करते है ना तो वह बहुत ज्यादा और लगता है आपको एक मिली मिलिश्ट सा ब सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो अच्छे लगे तो लाइक केजिए अब आते हैं पॉइंट नम्बर सेकेंड कर जो कि है ड्रेस सेंस आपकी परस्नालिटी को शो करता है किस टाइप के बंदा हो या बंदी हो ठीक है आपको ड्रेस सेंस ओन पॉइंट रखनी है अब ब्लू हो गया ओले मिरी ऐसे डाइप के कपड़े पहन ही है ठीक है अब पॉइंट नम्बर थर्ट के मिश्टिक के बारे में बात कर रहे है वह है अब बहुत सारे बंदे या फिर लूज कपड़े पैंते है आप और बहुत जादा इस्कनी टाइट अब देखो होता हि है कि बैसिकली अगर आप बहुत ज्यादा थाइट पहनते हो तो आप इसकनी हो तो बहुत ज्यादा इसकनी शो होगा आप में अगर वहीं आप टेलर अगर फिट कपने पैन होगे ना भाई एक लेवल अब चलागे जाएगा तो थैंक्स फॉर वचिंग इस वीडियो अगर आपको और वीडियो बनवाने है तो प्लीस कमेंट करके बता दीजिए